अक्सर स्थापना और तर्क के प्रश्न यूजीसी नेट हिंदी की परीक्षा में बहुत अहम भूमिका निभाते हैं और इन्हें गलत करने से हम अपने जेआरएफ करने से चूक जाते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल Hindi Sahitya Warta में। आज हम discuss करेंगे ugc net hindi की परीक्षा में पूछे जाने वाले स्थापना और तर्क के प्रश्नों के बारे में। तो चलिए दोस्तों, बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे मैंने लिखा है प्रश्न संख्या छप्पन से पचहत्तर। तो पहले जब nta इस एग्ज़ाम को कंडक्ट नहीं करवाता था, उससे पहले जो यूजीसी इसको करवाती थी, देखिए वहाँ से छप्पन से लेकर के पचहत्तर तक के जो प्रश्न हैं इसमें स्थापना और तर्क वाले रहते थे, तो बहुत ज़्यादा प्रश्न जो है स्थापना और तर्क से पूछे जाते थे। लेकिन उसके बाद जब से nta ने इस एग्ज़ाम को कंडक्ट करना शुरू किया है, तब से स्थापना और तर्क वाले प्रश्न बहुत कम पूछे जा रहे हैं। लेकिन फिर भी इन प्रश्नों को हम दरकिनार नहीं कर सकते, क्योंकि यही वही प्रश्न हैं जो हमारे नेट या जेआरएफ में काफ़ी इम्पैक्ट डालते हैं। आज हम discuss इन्हीं प्रश्नों को कर रहे हैं दोस्तों। तो इनको करने की सबसे अच्छी जो ट्रिक है, देखिए यहाँ पर जो मैंने चीज़ें रखी हैं, जो भी आपको पंक्तियाँ रखी हैं, जो भी कथन रखे हैं स्थापना और तर्क के, वो क्या है, वो मैंने करेक्ट करके रखे हैं, सही करके रखे हैं, है ना। और इन कथनों को करना, स्थापना और तर्क के प्रश्नों को करना किस तरीके से ईजी है वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए यहाँ पर आपने क्या करना है कि जो चीज़ स्थापना में कही है, अगर तर्क में उसी चीज़ को अच्छे तरीके से व्याख्यायित किया है, तब आपने एक चीज़ को क्लियर कर लेना है कि ये दोनों कथन क्या है, सही होने की संभावना ज़्यादा है। अगर मान लीजिए स्थापना में किसी दूसरी चीज़ की बात कही है और तर्क किसी अन्य चीज़ को ही व्याख्यायित कर रहा है, कुछ अलग ही चीज़ बता रहा है, तब मान लीजिए कि उसमें कुछ ना कुछ गड़बड़ है। तो ये इसमें पहली जो चीज़ है वो बहुत महत्वपूर्ण मानी जाती है स्थापना और तर्क के लिए। लेकिन अभी हमारे पास इतना टाइम नहीं रह गया है क्योंकि परीक्षा कुछ ही दिनों के बाद है, तो यहाँ पर जो भी स्थापना और तर्क मुझे, आ, मुझे मिले उनको मैंने एक तरीके से उनको सही करके आपके बीच में रखा है। तो चलिए हम देखते हैं कि कौन-कौन से अच्छे स्थापना और तर्क हैं जो बिल्कुल सही हैं। ये वाले जो कथन है देखिए, ये परीक्षा में पूछे गए हैं, चौदह से लेकर के आज तक के हैं, ये दो हज़ार चौदह से लेकर के बीस तक के सारे के सारे मैंने आपके बीच में रख दिए हैं। तो आज हम इसके जो पचास पहले के कथन हैं उनके बारे में देखेंगे। पहला है देखिए, जैसे वीर कर्म से पृथक वीरत्व कोई पदार्थ नहीं, वैसे ही सुंदर वस्तु से पृथक सौंदर्य कोई पदार्थ नहीं। तो देखिए यहाँ पर किस चीज़ की बात हुई है, सौंदर्य की बात हुई है। पहली वाले जो स्थापना है आपने आपकी, उसमें क्या लिखा है कि सुंदर वस्तु से पृथक सौंदर्य कोई पदार्थ नहीं, और तर्क इसका क्या है देखिए, सौंदर्य मनोगत होता है, वस्तुगत नहीं। तो देखिए सौंदर्य के बारे में ही दूसरी बात की गई है कि क्या होता है, वो मनोगत होता है, वस्तुगत नहीं होता है। दोनों ही कथन क्या हैं, सही हैं। तो जितनी भी पंक्तियां हैं आज यहाँ पर वो सारी की सारी क्या हैं, सही हैं। नेक्स्ट है देखिए दूसरा, नारी का आकर्षण पुरुष को पुरुष नहीं बनाता। हालांकि आपने देखा होगा कि इसमें लिखा ये होता है कि नारी का जो आकर्षण है वो पुरुष को पुरुष बनाता है। ये पंक्ति अपने आप में क्या है, गलत है, इसलिए मैंने बीच में क्या जोड़ दिया था यहाँ पर कि नहीं बनाता है, और उसका अपकर्षण उसे गौतम बुद्ध भी नहीं बनाता है। तो पहली जो दो पंक्तियां हैं ये क्या है, ये इस तरीके से सही होंगी, ठीक है। नेक्स्ट है देखिए इसका जो तर्क है वो कहते हैं कि गौतम के वैराग्य में यशोधरा के प्रति अपकर्षण नहीं, बल्कि बुद्धत्व प्राप्ति के लिए उनका संकल्प कारणभूत था। ठीक है, तो गौतम बुद्ध का जो वैराग्य में यशोधरा के प्रति अपकर्षण नहीं था, बल्कि क्या था कि वो बुद्धत्व की प्राप्ति के लिए कटिबद्ध थे, है ना, संकल्प लिया था उन्होंने। तो ये भी क्या है, सही है। नेक्स्ट है देखिए, भक्ति और प्रेम दोनों में समर्पण का तत्व समान है। तो यहाँ पर देखिए भक्ति और तत्व और प्रेम दोनों की बात की गई है और आगे तर्क में भी भक्ति और प्रेम स्व के परित्याग से संभव है कहा गया है। तो पहली जो चीज़ है वही दूसरे में भी व्याख्यायित की गई है। तो, तो दोनों तर्क क्या हैं, सही हैं। रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून, पानी गए न उबरे मोती मानुस चून। ये स्थापना है। तर्क देखिए इसका क्या है, धन बल और सत्ता बल के आगे पानीदार मनुष्य भी कैसा हो जाता है, असमर्थ और निरीह हो जाता है। ठीक है, तो ये भी क्या है, सत्य बात है। नेक्स्ट है देखिए, काव्य में भावपक्ष और कला पक्ष दोनों असंपकृत हैं। रचना में भाषा और संवेदना परस्पर क्या है, आश्रित हैं, है ना। तो ये काव्य के संबंध में देखिए भाव पक्ष और कला पक्ष कहा गया है। तो भाषा और संवेदना, तो भाव से हमें पता चलता है संवेदना, और भाषा से आपका जो कला पक्ष, आप किस तरीके की उसमें भाषा रखते हैं, तो दोनों ही क्या है, ये चीज़ें सही हैं। ठीक है, प्रेम गली अति सांकरी तामे द्वय न समाये, ये इसकी स्थापना है। तर्क कहता है कि प्रेम कभी भी मनुष्य को सीमित नहीं करता। हालांकि तर्क में इसको इस तरीके से लिखा था कि प्रेम कभी भी मनुष्य को सीमित करता है, है ना, तो यहाँ पर नहीं लगना था बीच में। ठीक है, तो इसलिए ये क्या हो जाएगा, फिर सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, जो ज्ञान मानवता को पीस डाले वो ज्ञान नहीं कोहलू है। सच्चा ज्ञान मनुष्यता को उन्नत करता है, उसे नष्ट नहीं करता। तो दोनों चीज़ें क्या हैं, सही हैं। अगला है देखिए आठवां, मनोविज्ञान के आधार पर व्यक्ति के भाषागत ग्रहण और संप्रेषण सामर्थ्य में अंतर स्वाभाविक है, क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति की मनोवैज्ञानिक क्षमता में अंतर है। तो स्थापना ऐसी की ऐसी आपको दी जा सकती है और तर्क में देखिए आपको क्या लिखा जा सकता है कि प्रत्येक व्यक्ति की मनोवैज्ञानिक क्षमता में अंतर नहीं है। तो ये वाली तर्क आपका क्या होगा, गलत होगा। हालांकि यहाँ पर हमने अंतर है लिखा है कि हर एक व्यक्ति के मनोविज्ञान में क्या होता है, उसमें अंतर होता है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नए काव्य में नए जीवन मूल्यों की प्रतिष्ठा और स्वतंत्र प्रयोग की प्रवृत्ति मिलती है, कभी क्योंकि इसमें जीवन मूल्यों का बिखराव नहीं मिलता है। तो यहाँ पर भी नहीं मैंने अपनी ओर से जोड़ दिया है, हो सकता है इसमें इस तरीके से आपको दे दिया जाए क्योंकि इसमें जीवन मूल्यों का बिखराव मिलता है, तो इसमें क्या हो जाएगा, आपका तर्क गलत हो जाएगा। ठीक है, अगर आपको दोस्तों इसका पीडीएफ चाहिए होगा तो आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं, आपको डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दिया जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, कामायनी का नायक शास्त्रीय महाकाव्यों के नायकों से भिन्न है क्योंकि उसका अजनबीपन जीवन के प्रति तुच्छता नहीं बरतता। तो ये भी क्या है, सत्य है। बैर क्रोध का अचार या मुरब्बा है, तो ये पंक्तियां मैं पहले भी पढ़ ली थी, ये किसकी है, ये आपकी रामचंद्र शुक्ल जी की हैं, जो इनका क्रोध जो निबंध है उससे ली गई हैं। आगे बोलते हैं कि क्योंकि बैर से दोस्ती नहीं बढ़ती है, तो ये तो सच्ची बात है, है ना। तो ये दोनों क्या हैं, सही हैं। काव्य की पूर्ण अनुभूति के लिए कल्पना का व्यापार छवि और श्रोता दोनों के लिए अनिवार्य है, क्योंकि काव्य अनुभूति में वस्तु के साथ वक्ता की मूर्त भावना भी होती है। तो ये भी क्या है, सही स्थापना और तर्क हैं। अगला है देखिए, नाट्य का अपनी समानता में परिचय देना ही नटकर्म के आगे पीछे जो मूल प्रयोजन है वहां तक जाना पड़ेगा, क्योंकि नटकर्म या प्रयोग में कवि रचित काव्य प्रस्तुत नहीं किया जाता। तो ये भी क्या है, सत्य है। भारतेंदु हरिश्चंद्र की रचनाओं का मूल स्वर देशभक्ति है, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि देश प्रेम की भावना तत्कालीन भारतीय समाज में है। हाँ, देश प्रेम की रचनाएं उस वक्त रची जा रही थी, जैसे आपने भारत दुर्दशा आपने पढ़ा ही होगा भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का। नेक्स्ट है देखिए, करुणा ही लोगों की श्रद्धा को अपनी ओर अधिक नहीं खींचती है, क्योंकि करुणा का विषय दूसरों का दुख है, है ना। तो ये चीज़ है। अगला है देखिए, भक्ति धर्म की रसात्मक अनुभूति है, क्योंकि उसमें अपने मंगल और लोक मंगल का संगम दिखाई पड़ता है। तो देखिए, आपने भक्ति धर्म की रसात्मक अनुभूति है, ये वाली पंक्ति पहले भी पढ़ी है, ये भी शुक्ल जी की ही पंक्ति है, क्योंकि उसमें अपने मंगल और लोक मंगल की, तो लोकमंगल की साधना अवस्था, ये वाला भी इनका जो निबंध है उससे ये पंक्तियां ली गई हैं। और पहली जो चीज़ है किसमें है आपका, भक्ति और धर्म, श्रद्धा और भक्ति जो इनका निबंध है वहाँ से हैं। ठीक है, तो चिंतामणि में जो इनके निबंध हैं देखिए उनसे भी बहुत सारी पंक्तियां पूछी जाती हैं स्थापना और तर्क में। अगला देखिए, निराला की कल्पनाएं उनके भावों की सहचरी हैं, क्योंकि उनकी कल्पनाएं सुशील स्त्रियों की भांति पति के पीछे पीछे चलती हैं। क्लियर है, तो दोनों पंक्तियां क्या हैं, सही हैं। नाद सौंदर्य का योग कविता की पूर्णता के लिए आवश्यक है। नाद सौंदर्य से कविता की आयु नहीं बढ़ती है। हालांकि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा है कि नाद सौंदर्य से कविता की आयु बढ़ती है। ठीक है, तो ये वाला कथन अपने आप में गलत होगा, यहाँ पर नाद सौंदर्य से कविता की आयु नहीं बढ़ती। व्यक्तिवाद का एक रूप अहमवाद है। अहमवादी व्यक्ति समाज का तिरस्कार करता है। तो देखिए यहाँ पर पहले अहमवाद को बोला गया है और अहमवाद से क्या होता है, वो समाज का तिरस्कार करता है, तो व्याख्या इसकी सही है। सिद्धांततः प्रजातंत्र को सर्वोत्तम शासन व्यवस्था कहा जा सकता है। शासन प्राय प्रजा के हित में समर्पित होता है। ठीक है, तो ये भी क्या है, सत्य है। नेक्स्ट है देखिए, कला की सर्जना आध्यात्मिक क्रिया है। आध्यात्मिकता और कला अन्योन्याश्रित नहीं है। ध्वनि काव्य चित्र काव्य से श्रेष्ठ है, चित्र काव्य रस की सृष्टि कर पाता है। तो सही बात है, कुछ लोग हो सकता है इसको गलत मानें क्योंकि चित्र काव्य से रस की सृष्टि नहीं होती। तो ये क्या है, जब हम चित्र को देखते हैं तो हमें किसी न किसी रस की अनुभूति होती ही है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, कविता ही मानव हृदय को स्वार्थ संबंधों से ऊपर उठाकर लोक की सामान्य भावभूमि पर ले जाती है। ये वाली पंक्तियां भी किसने कही हैं, शुक्ल जी ने ही कही हैं, क्योंकि इस भूमि पर पहुंचे हुए मनुष्य को कुछ काल के लिए अपना पता नहीं रहता। कविता मानव हृदय को व्यापक बनाती है। तो बिल्कुल सही बात है ये।
ये भी आगे देखिए, सही शब्द वे ही हैं जो उनके बीच के अंतराल का सबसे अधिक उपयोग करें। अंतराल के इस मौन द्वारा ही अर्थवत्ता का पूरा ऐश्वर्य संप्रेषित कर सके। दोनों कथन कैसे हैं? सही हैं। भरत मुनि ने अद्भुत को दिव्य तथा आनंदज बताया है। तो देखिए, अद्भुत को क्या मानते हैं वो? दिव्य तथा आनंदज। उनकी दृष्टि अलंकारों तक नहीं गई। सत्य बात है। स्थापना और तर्क। गुण मनुष्य रूप से रस के धर्म हैं, इन्हें गौण रूप से शब्दार्थ के भी धर्म माना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, कवियों और दार्शनिकों की दृष्टि में विश्व भावमय है, इसी कारण जीवन की ठोस वास्तविकताओं से पलायन की वृत्ति पनपी है। प्रेम जब व्यष्टि सौंदर्य से ऊपर उठता है तब वह आध्यात्मिक बनता है, क्योंकि प्रेम आध्यात्मिक होता है। तो दोनों पंक्तियां कैसी हैं? सही हैं। काव्य का सत्य असाधारण होता है क्योंकि वह सामान्य सत्य से नहीं मिलता। ठीक है, चेतना अनुभूति की सघनता तथा चिंतन से समन्वित आधार पर स्वरूप ग्रहण करती है, क्योंकि अनुभूति का संबंध हृदय की संवेदनशीलता से है और चिंतन का संबंध किससे है? बुद्धि से है। तो सही बात है ये भी। नेक्स्ट देखिए, समाज का आत्यंतिक कल्याण शुभ बुद्धि द्वारा चलित दृढ़ संकल्प में है, क्योंकि यह संकल्प शक्ति मनुष्य से असाध्य साधन करवाती है। तो ये देखिए, आत्यंतिक कल्याण किससे होता है? शुभ बुद्धि द्वारा, है ना। और यही बुद्धि क्या करती है? संकल्प शक्ति मनुष्य से असाध्य काम कराती है। वीरता की कभी नकल नहीं हो सकती, सही बात है। जैसे मन की प्रसन्नता कभी कोई उधार नहीं ले सकता, ये भी सही बात है, क्योंकि वीरता का संबंध किससे होता है? मनोबल से होता है। तो ये भी सही है। मानव जीवन की पूर्णता के लिए कर्म, ज्ञान और उपासना तीनों के मेल की आवश्यकता होती है। बिल्कुल सही है, क्योंकि मनुष्य जीवन की पूर्णता में तीनों का स्थान महत्वपूर्ण है। तो ये भी क्या है? करेक्ट है। अगला है देखिए, श्रद्धा का कारण निर्दिष्ट और ज्ञात होता है, क्योंकि श्रद्धा में दृष्टि से पहले कर्मों पर से होती हुई श्रद्धेय तक पहुंचती है। तो बिल्कुल सत्य बात है ये भी। चिंतन की अपेक्षा कर्म सत्य की अधिक समीप होता है, है ना, सही बात है। चिंता सोच तो हम कुछ भी सकते हैं, लेकिन कर्म जो है वही हमें पता चलता है कि हाँ इसने ये चीज़ को किया है, क्योंकि कर्म में सक्रियता और व्यवहारिकता होती है। ठीक है, तो दोनों चीज़ें क्या हैं? सही हैं। भाषा ही एकमात्र साधन नहीं जो मनुष्य को पशुओं से पृथक करती है। ठीक है, क्योंकि भाषा केवल मनुष्य की अर्जित संपत्ति है। आगे है देखिए, सीखने का प्रयत्न किए बिना सिखाने की लालसा विफल होती है। सत्य बात है, क्योंकि सिखाने के लिए सीखने की आवश्यकता होती है। तो यह भी क्या है? करेक्ट है। लोभ चाहे जिस वस्तु का हो, जब बढ़ जाता है तब उसी वस्तु की प्राप्ति सानिध्य या उपभोग से भी नहीं भरता। तो देखिए, लोभ और प्रीति जितने भी कथन हैं, ज़्यादातर कथन आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के जो पुस्तक चिंतामणि है, देखिए उसमें जो निबंध हैं उनसे ही ज़्यादातर जो पूछे गए हैं ये स्थापना और तर्क वाले प्रश्न, क्योंकि मनुष्य उसकी प्राप्ति बार बार चाहता है। ठीक है ना, लोभ की, लालच की, तो दोनों चीज़ें क्या है देखिए सही है। शासन की पहुंच प्रवृत्ति और निवृत्ति की बाहरी व्यवस्था तक होती है, भीतरी या सच्ची प्रवृत्ति निवृत्ति को जागृत रखने वाली शक्ति शासन में नहीं है। तो ये भी क्या है? सही बात है।
कवि वाणी के प्रसार से हम संसार के सुख दुख, आनंद, कलेश आदि का शुद्ध स्वार्थ मुक्त रूप में अनुभव करते हैं। इस प्रकार के अनुभव के अभ्यास से हृदय का बंधन भूल जाता है, ठीक है, खुल जाता है, सॉरी, हृदय का बंधन खुल जाता है। तो ये भी क्या है, सत्य कथन है। तो आगे देखिए, भक्ति में लेन देन का भाव नहीं रहता, समर्पण भक्ति का मूल है। तो दोनों चीज़ें क्या है, सत्य बात है कि भक्ति में लेने और देने का भाव नहीं रहता है, ये समर्पण क्या है, भक्ति का मूल ही माना जाता है। तो देखिए, स्थापना और तर्क को जितना ज़्यादा आप इसकी प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आप इसको अच्छे से कर सकते हैं। जैसे कि मैंने पहले भी कहा कि आपने देखना है कि स्थापना और तर्क एक दूसरे को व्याख्यायित कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, है ना। तो जब जितना आप इनको कोशिश करेंगे उतना ही आपको आएंगे। अगर आपको लगता है कि आप इनसे नहीं कर पाते, कर पा रहे हैं, तो फिर आप इनका, इनको करना आपके लिए कठिन हो जाएगा, ठीक है। इसलिए करत करत अभ्यास के जड़मत होत सुजान वाली बात जो है यहाँ पर लागू करनी है कि एक बार नहीं होगा, दो बार नहीं होगा, तीसरी बार आपको थोड़ा सा आइडिया हो जाएगा कि अच्छा इस तरीके से ही है ये, है ना। तो आप इनको ज़्यादा से ज़्यादा रीड कर लीजिए या फिर इनको देखिए, समझिए कि किस तरीके से इनको पूछा गया है। प्रिय के वियोग से जो दुख होता है उसमें कभी-कभी दया या करुणा की भी कुछ अंश मिला रहता है। प्रिय के वियोग पर उत्पन्न करुणा का विषय प्रिय के सुख का निश्चय नहीं है। तो देखिए, इसको इस तरीके से पूछा जा सकता है तर्क को कि प्रिय के वियोग पर उत्पन्न करुणा का विषय प्रिय के सुख का निश्चय है, ठीक है। तो यहाँ पर आपने क्या जोड़ देना है, सिंपली नहीं है, और अगर नहीं को काट दिया होगा तो यहाँ पर क्या आएगा, ये वाला कथन गलत होगा। नहीं अगर लिखा होगा तो क्या होगा, यहाँ सत्य होगा। दुष्कर्म के अनेक अप्रिय फलों में से एक अपमान है, ठीक है। दुष्कर्म से उत्पन्न अपमान के प्रति स्वयं को चरित्रवान सिद्ध करना सदाचरण नहीं है। तो ये बात भी क्या है, सत्य है। प्रेम का समाजीकरण होता है तो उसे भक्ति कहते हैं। प्रेम कैसा है, सामाजिक भाव है। तो दोनों चीज़ें क्या हैं, सही हैं। नेक्स्ट देखिए, बिंब में अर्थ की संभावना निहित होती है क्योंकि अर्थ हमेशा निश्चित नहीं होता है। तो देखिए ये वाली बात क्या है, यहाँ पर देखिए नहीं छोटा सा लिखा हुआ है क्योंकि ये इस तरीके से ही लिखा था क्योंकि अर्थ हमेशा निश्चित होता है। तो ये वाली पंक्ति क्या थी, गलत थी, अर्थ हमेशा निश्चित नहीं होता। इस तरीके से ये दोनों क्या होने थे, सही कथन होने थे। नेक्स्ट देखिए, जिस प्रकार आत्मा की मुक्त अवस्था ज्ञान दशा कहलाती है उसी प्रकार हृदय की मुक्त अवस्था रस दशा कहलाती है। तो ये वाली बात भी किसने कही है, देखिए शुक्ल जी ने ही कही है, ठीक है, क्योंकि कविता में कवि हृदय लोक सामान्य की भावभूमि पर पहुंच जाता है। तो देखिए घुमा फिरा के ही पूछा जा रहा है, ये वाली पंक्ति जो तर्क में पूछी गई है हमने पहले भी पढ़ ली थी, तो ये प्रीवियस ईयर के पेपर से ही उठाए हैं मैंने। तो देखिए बहुत सारे प्रश्न जो है एक दूसरे से मैच करते हैं, मिलते जुलते होते हैं, तो इनको ज़्यादा एक बार आप ज़रूर पढ़ लें।
नेक्स्ट है देखिए, प्रेमचंद यथार्थवाद से आदर्शवाद को श्रेष्ठ मानते थे और आदर्शवाद उनकी दृष्टि में संपूर्ण जीवन दृष्टि नहीं है। तो ये बात भी क्या है, सत्य है। अगला है देखिए, कला मात्र के लिए विचार शून्य साहित्य नहीं हो सकता क्योंकि कला विचारों से पलायन नहीं है। तो दोनों चीजें क्या हैं, सही हैं। कहानी छोटे मुंह बड़ी बात करती है, बिल्कुल सत्य बात है, क्योंकि कहानी लघु जीवन खंड के माध्यम से एक संपूर्ण जीवन बोध या सत्य को प्रकाशित करती है। तो ये बात भी क्या है, सत्य है। नेक्स्ट देखिए, आज का आखिरी जो हमारा Sthapana और tark वाला कथन है वो है देखिए, साहित्य जनसमूह के हृदय को हृदय का विकास है क्योंकि साहित्य का लक्ष्य केवल मनुष्य का चरित्र निर्माण नहीं है। तो ये वाली पंक्तियां यहीं पर संपन्न होती है हमारी आज की जो क्लास है। अगर आपको इसमें कुछ एक डाउट्स लग रहे हैं कि या कुछ एक कथन गलत हो सकते हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, उसका भी आपका स्वागत है। आप अच्छे तरीके से अपने यूजीसी नेट हिंदी विषय की तैयारी करें, यही Hindi Sahitya Warta चैनल हमेशा चाहता रहा है और आगे भी चाहता रहेगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। अंत तक बने रहने के लिए एक बार फिर से शुक्रिया। जय हिंद।